हेलो दोस्तों, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप mobile पर आने वाली सभी Incoming Call पर लॉक कैसे लगा सकते हैं। जी हां दोस्तों, कोई भी बंदा आपके Incoming Call को रिसीव नहीं कर पाएगा, ना ही नंबर नाम देख पाएगा सामने वाले का। जी हां दोस्तों, कई बार क्या होता है, हम इस तरह से mobile को लॉक करते हैं, अपने घर में या ऑफिस में रख देते हैं और उसी दरमियान किसी खास दोस्त का आपके call आता है और सामने वाला बंदा कोई भी आपकी call को रिसीव कर लेता है या मोबाइल नंबर देख लेता है। लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं होगा, आप बहुत ही आसानी से अपने mobile की Incoming Call पर लॉक लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे एक Incoming Call आ रहा है, लेकिन यहाँ पर Incoming Call पर लॉक लगा हुआ है, ना ही नाम दिखाई दे रहा है, ना ही नंबर दिखाई दे रहा है और कोई बंदा इसे ओपन भी नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर रॉन्ग पासवर्ड डालेगा तो ये ओपन नहीं होगा, जैसे ही आप इसे राइट पासवर्ड डालेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं और यहाँ से दोस्तों आप आसानी से call को रिसीव या कट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी android phone पर Incoming Call सेट कर सकते हैं, Incoming Call पर लॉक सेट कर सकते हैं। तो यार video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए और साथ में बेल आइकॉन को ऑल पर सेट करो ताकि हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको यहां पर एक कमेंट कर देना है, नाइस वीडियो, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये वाली एप्लीकेशन अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है। इसका नाम है Incoming Call Lock. इसका डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से आप इस ऐप को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप को डाउनलोड करने से कुछ नहीं होगा, कुछ इंपॉर्टेंट Setting करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेप वन, अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है, एप्लीकेशन को परमिशन दे देना है, एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है कहाँ पर है एप्लीकेशन और आपको इसे परमिशन दे देना है। यहाँ पर हम परमिशन देते हैं, बैक आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको फिर से एक परमिशन देना है, इसे यहाँ पर अलाउ कर देना है। इसके बाद स्टेप टू, यहाँ पर आप पिन लॉक लगाना चाहते हैं या पैटर्न, वो आपको यहाँ पर सेट कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेट पैटर्न, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर अपना पैटर्न लॉक सेट कर लेना है। नेक्स्ट करना है और एक बार फिर से यहाँ पर कंफर्म कर लेना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एनेबल लॉक, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों मेरे mobile की Incoming Call पर लॉक लग चुका है। अगर आप ये लॉक हटाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इसे अनटिक कर देना है तो लॉक हट जाएगा। लॉक लगाएंगे तो यहाँ पर टिक कर देना है तो लॉक लग जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट Setting भी देखने के लिए मिल जाएगी। अगर कोई एड शो होती है तो आपको यहाँ पर क्लिक करके एड को कट कर देना है। अगर आपके mobile में ऑटो स्टार्ट की परमिशन है तो आप यहाँ पर क्लिक करके ऑटो स्टार्ट की परमिशन भी अलाउ कर दीजिए। अगर आप बैकग्राउंड में कोई वॉलपेपर सेट करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ से आप इस तरह से सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे के साइड में शेड्यूल का भी ऑप्शन मिल जाता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एनेबल लॉक शेड्यूल, यानी कि अगर आप चाहते हैं कौन से टाइम से लेकर कौन से टाइम तक ऑटोमेटिक लॉक लगना चाहिए Incoming Call पर, तो वो यहाँ पर आप टाइमिंग वगैरह सेट कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप अपने mobile पर आने वाली Incoming Call पर लॉक लगा सकते हैं आसानी से। कोई भी बंदा आपकी Incoming Call को रिसीव नहीं कर पाएगा, ना ही इनकमिंग कॉलर का नाम और नंबर देख पाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर देना, video को शेयर कर दो व्हाट्सएप फेसबुक पर। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, thank you.